प्राडों की जान की बादी लगा कर जो है 26-11 का मुखावला किया और उसमें अपनी आवधी है तो सबसे परेवियों में नमन करते हैं और सवार इसमें कई ख़़ा करते हैं कि 26-11 जो हमला हुआ था एक तरह से देश के उपर हमला था और उसको दो दिन तक जो है मुंबई करोने छेला जिस तरह से और उसके बाद तुरन जो है मुंबई नार्मल भी हो गई इसके लिए तही दिल से सबी लोगों को शुक्रिया विजारा करते हैं विडियो मादम से और सवाल ये उठता है कि क्या 26-11 का प्लान हमारी खुपिया एजन्सियों की निश्क्रिता थी या 26-11 का जो हमला हुआ था उस तरह का हमला फिर से हो सकता है ऐसे कई सवाल है और एक सबसे अहम सवाल का जवाब अभी तक नहीं मिल पाया है कि इतना बड़ा आतमवादी हमला हुआ तो क्या हमारे देश के जो कुछ गद्दार लोग है इसमें सामिल नहीं होंगे उनके बग प्रश्ची लट था बारव बंबलास्ट होने के बाद हर नाके पर चौक्सी बढ़ाई गई थी हर आपीशों में जाने से पहले उनकी सलाशी ली जाती थी जबकि वो जो आडियेक्स आये थे वो समुद्र के रास्ते आये थे और यह आतंगवादी भी समुद्र के रास्ते कुछ भी हो सकता है तो क्या हमारी सरकार समुद्र की सुरच्छा नहीं बढ़ाई यह तो बहुत-बड़ी कम्या है इसके ओपर कोई बहस नहीं करता है पस यही सवाल खड़ा करते हैं कि 26 गारा क्यों हुआ क्यों हुआ पाकिस्तान ने हमला किया उनको सजा नहीं मिली एक कस पाल रुटता कि आखिर में हमला क्यों हुआ कि मुझे कुछ आप पूछने से पहले मैं सब को बता दूँ कि आज हमाले यह विशेश आउसर है कि जब हम उसके सक्षी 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 खुद शामगीरी भाई है वह जब हमला हुआ तब वह एक चैनल के लिए काम करते तो मैं आज चाहूंगा कि मैं सर आप से वह कहानी उस दिन की जो है वह सुनना चाहूंगा लोग भी सुनना चाहेंगे तो इसके बारे में टेकनिकल अगर कुछ आपको बात में पूछना है कि मेरा उपिनियन तो वह एमियत इतनी रखता नहीं जितना आपका अनुखव तो देख रहे थे कि अब आएगा साड़े 10 मुझेगा उसका डेली का स्टोता था क्रिमिनल करेके प्रोडाम था उसमें चैनल में तो देख रहा हूं तो वह प्रोडाम ही कैंसल हो गया है और वहां पर जो है एक बदलब की फायरिंग दिखाई जा रही यह दिखाई जा रह हो रहेगा कोई तो अचानक दस मिन बाद इसा पता चला कि बड़ी फायरिंग हो रही है और लियोपार्ड होटल में भी जो यह काफी लोग मारे गए हैं और उसके बाद तो फिर आओ भी त्राइडियन होटल में भी बुझ गया है फिर वह जीस जो होम था वीटी स्टेशन नरिमन हाउस स्टेशन कामा हस्पिटल यह सब जितने लगातार दो घंटे अंदर सब कुछ हो गया एक टेक्सी में बाम ब्लास्ट तो यह सब चीज होने पाद मतलब की अईसा लागे क्या हो गया मंबई वचानल इतने अबड़े हमले और किसी को पता नहीं किसी को इसकी ज जमना है हमारे एक तरह से फेलियर है हमारी सिस्टम की कि जिस तरह देखा आपने की स्टेशन पर जूलन क्या नाम था जू राइफल से फाइरिंग करा फाइरिंग नहीं हो रही है तो इस तरह से देखने बात मैं खुद जो है उस रात तो नहीं गया लेकिन अरली मर्निंग कहां खड़े करें क्या नहीं तो ट्रेन में इतनी पहनिक और कहीं कुछ भी सुनाई दे रहा हुआए उदर से आ रहे है दो दो जन लुदर लुजान रहे है इस तरह का रूमर रूमर इतने थे कि उसके वज़े से लोग इतने पर रिसानी थी भाग रहे है उधर उदर तो म मोटर्मेन ने डेकलियर किया कि हम चलाएंगे क्योंकि कुछ भी हो सकता है क्योंकि से पहमला हो चुगा था और उसका फिर वहां से पैदली ताज होटल गए वहां पर वहां का हालत देखा मैंने होटल के अंदर से चर्व ग्रेनेट बाहर फेका जा रहे थे पतरकारों के उप और नेजी कमांडो हालकि आ चुके थे वहां पर लेकिन इस तरह से फाइरिंग हो रही थी वह सथ देखने बहुत ही हॉरिबल थी और इस पर यह सथ से बड़ा था कि कुछ लोग उसके अंदर हागयक हुए थे होटल के अंदर हम तो बाहर अपनी अनुबह बयान नहीं कर सक वो तो बिचारे अंदर फशे हुए थे आतंगवादियों के बीच, वो निकल नहीं पा रहे थे, उनको फायर बिगेट के मदद से या किसी तरह उनको बाहर निकाला जा रहा था, लेकिन उनको निकलने के बाद ही किसी तरह से कुछ लोगों से मिले भी, लेकिन कोई बोलने की हालत में नहीं था, लेकिन जिस तरह से वो 12-12 खंटा वो लोग वहाँ पर अंदर बिता के जो आये थे, और बहुत ही होरेबल सीन था सर, लेकिन इस, यह कैसे भी हो, लेकिन मुंबई पुलिस ने उसको फायट किया, और कुछ जवान को भी गवाए, कुछ आपी सर चले या उस फायरिंग को और जिस्टर से वहाँ पर टाना चाहिए था, वहाँ उस पुर्य फोर्स साथ नहीं गए वो, इनको अपेले जाने के जरूरत नहीं थी, मेरे शाल से, और उसका सिकार हो गए वो, तो प्रार के बाजी लागा गए ही थे, लेकिन इतनी आसानी सिकार हो वो बहुत ही विटमनावली बात है, सरब क्या कहेंगे कि इतनी बड़ी साजी स्रची गई और उसके पहले रेकी भी हुई, कुछ लोगा के नाम भी आये, हैडली ऐसे लोग आके रेकी करके छेचे मिना आसे, यहाँ पर आके गए हैं, और पुरा फोटो और क्या से क्या प् इंटरना कुपिया इंटरना और हमारे जो जाबाद लोग जो है खाली तमासा दिखते रहे और किसी तरह जो है उन लोगों के खात्मा कर सकें, आपको क्या लगता है कि इसमें यहाँ के लोगों के बगए हो सकते हैं, मगर संसत के उपर हमला हुआ कहां, इंटिलिजन्स को पता था कि हमला होने वाले, अब दिल गुरो और उनके इस सब्वे इन लोगों ने किया, संसत, अभी खतम ही हो गया मामला, एक बार आपके संसत के उपर हमला हो सकता है, तो अपनी सारव भूमता और सुरक्षा और इसका कोई माइन नहीं नहीं जा, तो संसत पे हमला हुआ तो यह हमला उस तुलना में अलग हो जाता है, मामला, तो हमारे इंटिलिजनस फेलिएर है, मगर ऐसा उनको बोलने जाते है, तो हमास ने तो पूरा इसराइल में घुसके मारा है, हजारों लोगों को मार दिया, आच हजार रॉकेट डागया, और इसराइल के तरह फेल है, हाँ, तीन साल तक वो तैयरी कर रहे थे, फिर भी इनको पता है, तो इसराइल अगर फेल होता है, इंटिलिजनस में, तो हमारा फेलिएर, हम इमेलेशन क्या करेंगे, उसके बारे में क्या बोलनेंगे, ट्विन टावर्स गिर गे, अमेरिका में, इंटिलिजनस को पता ने, तो इंटिलिजनस को कहां पता चला, नहीं पता चलता है, तो दुनिया भर के कितने भी देश ताकदवर हो, कितने भी अत्यादूनिक हत्यार हो, यंत्रना हो, तो सब अतिरी की दर्शदवाजी जो है, उनका जो ये रहता है कि हम मर जाएंगे और मारेंगे, उनका वही वैसे वो ट्विन टॉर जो गिरा, तो वहाँ पे मैरा एक रिलेटिव था, थोड़ा दूर था नसीब से, उसने वो टॉर पूरा गिरता हुआ देखा और फिर भाग गया, उसने वीडियो भी निकाला था, भीजा था हमको कि I was very much there, थोड़ा मैं अंदर जाता था, तो वहा नहीं माननेता दी हुई, वो तो क्रेमलिन के उपर चल गए, और पचीस-पचास हजार सही निकले के चले, उनको मारने के लिए पुतिन को और इनको, पुतिन भेल हो गया, सब चाहिना में अभी-अभी कितने बॉम्स फोटर यह हो रहे, वहाँ पे, वहाँ भी वो चाहिना नहीं रोक पारी है, तो सब्सक्राइब को भी हम खाहत तक दोज दें, अभी मेरे समझ भी नहीं आ रहा है, अगर इनकी भी फेलियर है, तो सर जिस तरह से फेलियर आप बता रहे हैं, तो क्या लगता है, चाहिना स्विस-इयारा जैसा फिर हमले, पॉसिबल नहीं है, हो जा सब्सक्राइब करने के लिए हमारी लड़ाई पाकिस्तान से हो सकती है चाइना को करने के लिए हम भी तयार नहीं है सब्सक्राइब करने के लिए हमारी लिए हम पाकिस्तान कहीं नाम आता है हमेशा और देखा भी है लगता है कि आने वाले दिनों में और भी कंट्रीस से भी अपने को धोका है जैसे चाइना तो है ही बगल में और मैं आमार जैसे लोग है पंगलादेश है ने यह दुश्मन नहीं है ना अपने थोड़े अपने से दूर हुए है चाना के तरफ थोड़े मुड़े भी हैं मगर अपने दुश्मन नहीं है यह दुश्मन है पाकिस्ता चाइना यह दुश्मन है तो वो कुछ नो कुछ करते रहेंगे कारगिल करेंगे यह करेंगे वो करेंगे और उनको क्या नो मिलिटरी लड़ सकती है अगर पुलिस को जिस प्रकार से वो पकड़ते अने वेर वो ने र पूरे मुंबई चान की आओ आते ले क्यानिकी जुरत में रास्ते पर कोई भी किसी को भी यह कर रहा है भी मार रहा है यह रहा है मतलब क्या बोले अभी इसका सर इसका तुम्हें कारण यह कहूंगा कि लोग कानून का डर नहीं अब अब जिन्होंने विमान पर लिया वो तो उसके मर गए उनको मानना ही थार ना है और सर एक धार्मी कुनमा भी इतना निर्मान हुआ है कि हम धर्म के लिए मरेंगे है सब मुल्के लोग चल रहे हैं मगर इसका भी सर इतिहास है इतका भी इतिहास है हिंदु राजा भी लड़े तो हिंदु धर्मा के लिए लड़े हैं हजारो लाखों सेनिक मर गए सिर्फ एक हिंदु धर्मा को बचाने के लिए तो धर्मा को बचाने के लिए बढ़ाने के लिए धर्मविरोधी जो लोग मानते हैं उनको हमला करने के लिए ये तो चलता है, 쿠कूषेड सार तीन सो साल से ले जा'm, तीन सो साल या, दो हजार साल से ले मेरे कांसे, मैं गड़बत कर आओ, दो हजार साल कुरूषेड चले, हिंडु, मुसल्मानों और कुछन एक दूसरे को मारते ले, पता नहीं कैसे लिए मार रहा, तो ये दुनिया का इत्या स्थ में कुछ नहीं होगा अमेरिका में भी सर अभी धर्षदवादी हमले उस प्रकाट नहीं थै तो ये हम रोकना इतना आसान नहीं नहीं है क्यों कि वो मरने के लिए निकलते है तो मारते है तो सर यह होता रहेगा हमको इतना ही है कि जितनी हो सके उतनी सरुक्षा रखनी है उसके बावजूद भी अभी देखो कश्मीर में भी दर्शदवादी उनको मारते हैं कल हमारे वार कल पांथ लुक तहीं पर सो कल दो आतंगोदी दो आतंगोदी उनको मानने के लिए पांथ शेहिद और 25 गाया मतलब यह लड़ाई कितनी मुश्किल होता है दोनों अभी तक फाहत पकड़े करें नहीं तो कश्मीर में तो रोज हो रहा है वहां पे तो सब आलर्ट है फिर भी दर्शदवादी आते हैं फाइरिंग करते हैं हमारे पांच एक जवान और अधिकारी मार दुनिया दर्म के नाम पे ही लड़ती है या तो भूमी या दर्म जोनों इसे एक के लिए लड़ती है और लड़ेंगे लड़ेंगे जुनिया लड़ती लड़ती अभी इस दिरायर लो इसमें देखो नो 22 देश सिर्फ धर्म एक है करके एक आगए 22 मुसिलिम देश एक होगी तो यह क्रिश्चन और मुसल्मानों की लड़ाई फिर से बड़क गए हिंदू ही दुनिया में ऐसा कोई देश नहीं है हंदू देश हमारा हंदूराश्टर हो सकता है अगर अधित्यनाद बन गए बदान नंत्री तो हो सकता है मुदी नहीं बनाएंगे उनकी हित्मे में भी नहीं हिंदूराश्टर की चर्चा करना उनके हित्में बनाना हित्में नहीं है और अभी 24 के पहले अगर उस प्रकार का कोश किया तो और भी सर एक सवाल मेरे अंदर बार बार पूशता है कि जो 26 गार हुआ उसी प्रवापस आते हैं तो क्या लगता कि यहां के इसके उपर ही हमले होते थे पब्लीक आके उनको ही मारती थी हमने देखा है वहां से कोई अगर रेकी करने भी आता है तो उसको ताज होटल किया है कहां मालूम नहीं नहीं है तो मदद होती है ना इस राश्टर में भारत में जितने परकिया अकरमन हुए वो सब अपने ही राजाओं ने उनका साथ देके अपने ही राजाओं का पतन किया ऐसा एक भी आकरमक नहीं है जो देश में आया और अपने बलबूते पर आगए बढ़ा स्थानिक राजा उनको मदद करके दूसरे अपने ही राजाओं के बैंट बजाते रहे तभी तो भारत का इतिहास जो अभी उनको हम गदार बोलेंगे उसमें वो तो सैनिक थे अंके अर दूसरे महायुद्ध में जितने ब्रिटिस सैनिक नहीं मरें उतने हिंदूस नहीं मरें इंग्लेंस के लिए लड़ने के लिए कि यह दुनिया इसी है सर अपने ज्यादा डीटेल में नहीं बताया मगर मे प्रिटेल हो रहे थी ताज और अबिराय और नर्मवन हुश इस तरह हुए थे लेकिन जब सीस्टी स्टेसन पर जो हमला हुआ उसकी वज़े से जो है बतला और भी आतंगवादी हो सकते क्योंकि कि किसी को नहीं पताता कि दसी है और भी आतंगवादी हुआ है उसके कई ए कि खटला जो था जी कितने सालों तक चरा जीए उसको उम्बडे ने पकड़ा जी उसको मार क्यों नहीं दिया उसी समय वो सर उनको निकलोना था कि आखिर में लोग क्या है उनको प्रूब चाहिए था कि कहा से आये हैं पाकिस्तान का सबंदर भी प्रूब करने के लिए और कांग्रेस सरकार थी सेंटरल में और महाराश्ट्र में लिए तो पहले तो यह दिखा लाए तो बाद में हिंदरों को पकड़ा तो कुछ लोग बोलते भी तो नामी नहीं मिलता तो कैसे चाहिए नहीं बरावड़ा वो कसाब को पकड़ा तो पाकिस्तान का नाम आया वो मु समसद के हमले पर वह अबजल गुरु को तो फासी देते देते सुप्रीम कोशिम भी आजसक्षब किया था चुपचाप ले आगे फासी दे दिया ओ अच्छी बात हुई क्योंकि नहीं तो कोई सुप्रीम गुरु राज़ी जाता आतो बहुत बहुत समर्थक भी है अब भी आभी तो ऐसा है कि देश में या तो लोग हिंदु राष्ट वाजिया है या राष्ट की विरुद्ध है जो ही लोग हो गए है जाने दो उसके बारे में आलक से बोलेंगे सब्सक्राइब करते हैं कि चैनल को सब्सक्राइब करेंजिए और हम जो है आप तक विडियो पहुंचाते रहें आज जरा थोड़ा सा हम मैं भी नर्मी में अभी बज़े थी इतना दो बज़े एक दस मिनिट पहले उठा हूँ बहुत खरब है मैं तो जैसे बेड़ से उठ कि मिस्ठा में जानता हूँ तो थोड़ा हो जाएगा एक दो दिन और लगेंगे ठीकने से धन्यवाद ज्याहिन ज्याए भारत